Hello everyone, welcome to BriFuture. मेरा नाम प्रिंस चौबे है और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो allahabad high court का जो एग्ज़ाम होने वाला है, RO, ARO और जो अदर पोस्ट को लेकर होने वाला है, उस बा, उस बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। स्पेशली एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होगा, Selection Process कैसा होगा, ये सारी बातें हम लोग यहाँ पे आज जानेंगे इस बारे में। और उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पर डे जो अपडेट है वीडियो का वो आप तक टाइम टू टाइम पहुँचता रहे। ठीक है, यहाँ हम चलते हैं सीधे एक साइट पे और उस साइट का नाम क्या है, अड्डा टू फोर सेवन, जो काफ़ी अच्छी साइट मानी जाती है। तो वहाँ से हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि किस तरह से एग्ज़ाम पैटर्न होगा, ये सब कुछ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अगर जो Review Officer यानी RO का जो एग्ज़ाम होने वाला है, सबसे पहले हम उस बारे में बात कर लेते हैं। मैं पहले ये बता दूं आपको, जो जो ऑफिसर Review Officer जो एग्ज़ाम होगा वो मेनली दो पार्ट में होगा, पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड में। अगर हम बात करते हैं पार्ट फर्स्ट की, तो पार्ट फर्स्ट जो एग्ज़ाम होगा वो आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस पे होगा, यानी ऑब्जेक्टिव बेस पे होगा, और उस पेपर के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा। तो यहाँ पे हमारे लिए दो बातें क्लियर हो गई। पहला, पार्ट फर्स्ट जो है वो सीबीटी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे होगा, ऑनलाइन पेपर आपसे लिया जाएगा। दूसरा, तीन घंटे का समय आपको मिलेगा। ठीक है, अगर हम बात करते हैं पार्ट सेकंड की, तो पार्ट सेकंड जो है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा और वहाँ ये भी क्या होगा, सीबीटी मोड में रहेगा, और यहाँ पे जो टाइमिंग आपको दी जाएगी वो दी जाएगी सिर्फ बीस मिनट दिया जाएगा। अगर हम बात करते हैं पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड गैप के बारे में, तो गैप कितना मिलेगा, पंद्रह मिनट का जो गैप है आपको पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड के गैप जो है वो आपको दिया जाएगा उसके बीच में पंद्रह मिनट का सिर्फ। और अगर हम एग्ज़ाम डेट की बात करते हैं तो दस और बारह ट्वेल्थ यानी मतलब दस और बारह दिसंबर को जो है दो हज़ार इक्कीस में ये पेपर आपको देखने को मिलेगा, जो पेपर आपको क्या होगा कराया जाएगा वहाँ पे। टाइमिंग की बात कर लें तो अगर हम मॉर्निंग शिफ्ट की बात करते हैं तो मॉर्निंग शिफ्ट जो पेपर होगा पार्ट फर्स्ट का वो क्या नौ सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर के बारह बजे तक होगा। अगर पार्ट सेकंड की बात करते हैं तो बारह पंद्रह से लेकर बारह पैंतीस तक होगा। और अगर वहीं हम बात करते हैं इवनिंग शिफ्ट की बात करते हैं तो पेपर जो है तीन बजे से लेकर छः बजे तक चलेगा शाम तक, और जो सेकंड पार्ट जो चलेगा वो छः पंद्रह से लेकर छः पैंतीस तक चलेगा। तो ये मैंने बात यहाँ पे कर ली, बता दिया मॉर्निंग शिफ्ट का भी, इवनिंग शिफ्ट का भी, पार्ट फर्स्ट में टाइमिंग कितनी मिलेगी, पार्ट सेकंड में टाइमिंग कितनी मिलेगी, किस तरह का पेपर होगा, और दोनों गैप जो है पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड के दौरान गैप कितना मिलेगा पंद्रह मिनट का, ये भी ध्यान रखना है। और पेपर कब होगा, दस और बारह दिसंबर को होगा।
नेक्स्ट चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की, ए आर ओ पोस्ट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ भी जो पेपर होगा वो दो पार्ट में होगा, पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड में। पार्ट फर्स्ट जो होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस पे होगा, यानी सीबीटी सीबीटी मोड में भी होगा, वो ऑनलाइन कराया जाएगा आपसे, तीन घंटे का समय दिया जाएगा। अगर हम बात करते हैं पार्ट सेकंड की बात करते हैं तो पार्ट सेकंड क्या होगा, वो आपको वहाँ पे टाइमिंग दी जाएगी सिर्फ बीस मिनट की, और ये किस बेस पे होगा, ये होगा कंप्यूटर नॉलेज बेस पे होगा। गैप की बात करते हैं तो यहाँ भी वही चीज़ है, <clears throat> पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड में जो गैप मिलेगा वो मिलेगा पंद्रह मिनट का गैप मिलेगा आपको। और जो पेपर की जो टाइमिंग वो क्या है, पेपर जो डेट क्या है, चौदह से सोलह और या और अट्ठारह से बीस दिसंबर में जो है ये पेपर आपका होगा। और टाइमिंग की बात करें तो सेम जैसे पहले था, अगर मॉर्निंग शिफ्ट की बात करते हैं सुबह नौ से लेकर बारह बजे तक, और इवनिंग की बात करते हैं सुबह शाम के तीन बजे से लेकर छः बजे तक ये शिफ्ट रहेगी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर के लिए, राइट। अब हम चलते हैं सीधे कंप्यूटर असिस्टेंट पे, सीए पे। तो यहाँ जो पेपर होगा इसका प्रोसेस भी वैसा ही है, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड। टाइमिंग जो मिलेगी पहले वाले के लिए तीन घंटे की, दूसरे वाले के लिए बीस मिनट की, दोनों के बीच में जो गैप होगा वो होगा पंद्रह मिनट का गैप होगा। पेपर जो डेट कब होगी, इक्कीस दिसंबर को कराया जाएगा। और मॉर्निंग शिफ्ट जो है सुबह नौ बजे से लेकर बारह बजे तक, और पार्ट फर्स्ट के लिए और पार्ट सेकंड के लिए जो है सवा बारह बजे से लेकर यानी बारह पंद्रह से लेकर बारह पैंतीस तक चलेगा। अगर हम बात करते हैं एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी की, एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी यानी ई इंग्लिश में अगर हम बात करते हैं वहाँ की, तो इसका जो पेपर होगा वो तीन पार्ट में होगा, part A, part B, part C में। पार्ट ए में जो टाइमिंग दी जाएगी दी जाएगी दो घंटे की, और पेपर कैसा होगा, मल्टीपल चॉइस ऑब्जेक्टिव होगा, मल्टीपल बेस यानी ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन होगा। पार्ट बी की बात करें तो कंप्यूटर नॉलेज बेस पे होगा, और वहाँ पे जो टाइमिंग दी जाएगी वो दी जाएगी सिर्फ पंद्रह मिनट की। पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, सी की बात करते हैं तो ये जो पार्ट सी होगा ये इंपॉर्टेंट है, ये सब्जेक्टिव टाइप ट्रांसलेशनल टेस्ट होगा, सब्जेक्टिव टाइप ट्रांसलेशनल टेस्ट होगा, और यहाँ पे जो टाइमिंग दी जाएगी वो दी जाएगी सिर्फ पंद्रह मिनट दिया जाएगा। Part A, part B, part C में जो गैप मिलेगा वो मिलेगा पाँच मिनट का गैप मिलेगा आपको। और <laughs> एग्जाम की जो डेट कब आएगी, डेट है बाईस दिसंबर को इसकी डेट है। अगर मॉर्निंग शिफ्ट की बात करते हैं तो पार्ट ए के लिए क्या होगा, सुबह नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक। पार्ट बी की बात करें ग्यारह पंद्रह से लेकर ग्यारह तीस तक, और पार्ट सी की बात करें अगर तो ग्यारह पैंतालीस से लेकर बारह बजे तक ये पेपर चलेगा। बाकी उसके अलावा जो एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी हिंदी में है इसका भी प्रोसेस सेम है जैसा मैंने बताया इंग्लिश का बताया। अगर हम बात करते हैं रिव्यू ऑफिसर की बात करते हैं हिंदी में तो इसका भी प्रोसेस सेम है जैसा मैंने पहले बता रखा था फर्स्ट वाले के लिए। ये सारा कुछ ब्यौरा था, जो प्रोसेस था, किस तरह से पेपर कराया जाएगा वो मैंने यहाँ बता दिया है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.